बारूद बन गया, अचानक फूटा हो, टाइम रहते सुधर जाना चाहिए, किसी को भी, वनना अंग्रेजों ने भी यही गलती किया था, उस तरह सरकार का समर्थन करने के लिए भी आ जाएंगे, कि हाँ भईया आपने अमारी बात को मान ली थी, जो एक भीड, एक आग, आपने जो कूप बनाना आसान नहीं होता है, आप देखिए, नई नौकरी को तो गोली मारी है, नया नौकरी टो भी उमीद ही नहीं ही कि निकलेगा, जो नौकडी निकली हुई है, जो एठारा की वेकेंशी उसे किलीर नहीं हो पा रहую होु जो उन्नीस में वेकेंशी आई समझ में आता है कि student की life के साथ खेलना एकदम घातक है क्योंकि एक बार अगर युवा बिगड़ गया ना तो फिर समहलना मुश्किल है तलवारों के साय पर इतिहास हमारा बनता है जिस और जमानी चलती है उस और जमाना चलता है गवर्मेंट को नहीं भूलना चलिए कि यह य जिरों ने इस सरकार को फर्स पर पड़ी थी इसे उठा कर और्स पर पहुंचा दिया लेकिन जिस दिन युवा बिगड़ेगा उस दिन और्स से उठा के फिर फर्स पर फेक देगा ताइम नहीं लगेगा जिसको आप दीरे-दीरे देख रहे हैं युवाओं के बीच में इ अगर नौकरी हो गई तो मेरे चुनाओ की रैली में को जाएगा? CET लिए दो, क्या मतलब बनता है? CET लिया ओ, CET लिया ओ, लड़कों को PT में पास करा के, फिर मेंस में लड़ा हो, आप ये लोग किसी काम के नेए, इनलोग में एकदम रिफोर्म की जरूरत है, जब तक इ मतलब नहीं बनने वाला है इन लोग को किसी चीज़ से मतलब नहीं है वो में जो एक गुसा था वो गुसा धीरे-धीरे एक बारूद बन गया अचानक फूटा हो टाइम रहते सुधर जाना चाहिए किसी को भी वना अंग्रेजों ने भी यही गलती किया था उन्होंने कहा था है जिस तरह से आप इनके साथ खेलबा कर रहे हैं याद रखेंगे कि 24 में ये सब भी जाएंगे सब और हर इस्टेट वालों को कहते हैं कि भाई देखें ये एलेक्शन का मुद्दा नहीं है नहीं ये पोलिटिशन का मुद्दा है मुद्दा के राज्यों को कहते हैं आप बढ़िये मराथी आप सोये मत कहां गए आप लोगो च्छतरपती सिवाजी महराज का वो जुनून आप दिखाएं इसमें राजस्थान के रागपुदों उठो याद करो अपना इतियास एक बार फिर करांती की जरूवत होती है हरियाना के जाटों को कहते हैं जिस समय आप आपको आरक्षण लेना था पूरी दुनिया देखी कि किस तरह आप लोग ने सरकार की उपर चड़ के अपनी बात मनवाली आज वो वक्त आगे आप क्या करेंगे आरक्षण को लेकर क्या करेंगे रिजर्वेशन लेकर जब आपके पास वेकेंसी नहीं रहेगी हर जगा से राज एक एक राज जब तक आप एक नहीं होंगे तब तक ये आपको बरबात करते रहेंगे सब अगर आप गलती से बोल दिये ना हमें जॉब चाहिए हम क्या चाहिए हमको बस लड़कों को जॉब दे दिजे भाई साब उनका कितना बड़ा सपना होता है 30-40,000 की नौकरी एंटीनेशनल हो गया तुम गवर्मेंट के खिलाब बोल रहा है अरे भाई हम क्या खिलाब बोल रहे हैं गवर्मेंट में खुद बोला था 2 करोण नौकरी देंगे वरना अगर ऐसा ही हाल रहा ना तो हम गारेंटी देते हैं कि लड़के सड़क तो उतर जाएंगे और नही क्रांती आ जाएगी यहां पर जिसे इतिहास में लिखा जाएगा कि यह कैसी क्रांती थी जो भारत के युवाओं ने अपने भविस्ते के लिए लिखा था मत लल करिये युवाओं को वरना यह एक दिन युवा उत पाग ये इसका सर घुमाना तो यह अपनी हद नहीं जी उनका रेजल्ट तो दे दीजे क्या होगा हर जगह यह समस्या किसी एक व्यक्तिगत समस्या नहीं है यह स्टूडेंट्स की मांगे इसे आप राजनीतिक मत समझे सरकार दे दे हम लोग सरकार का जिस तरह से विरोत कर रहे हैं उस तरह सरकार का समर्थन करने के लिए भी जाएंगे कि हाँ आपने हमारी बात को मान ली थी जो एक भीड एक आग उबल रहा है स्टूडेंट्स के बीच में उसे रोक नहीं पाएगा कोई आप ऐसे देखिए कि सिक्षक हिंदुस्तान का आप छोटा या बड़ा कोई सिक्षक देखिए जो आज बगावत के लिए न जो भी सोसल मीडिया है ट्वीटर पर हैस्टेंग ट्रेंड कीजिए ताकि ट्वीटर पागल हो जाए हम लोग भी अपनी आवाज दबने नहीं देंगे और आपकी स्टूडेंट्स लोग के भी हाथ जोड के बिनती है कि अपने आवाज को दबने मत दीजे आप अपने गार खार्थियों की समस्या को उजागर करने के लिए आप उसके सामने लाए हैं हम लोग की बाते अगर आपको तकलीफ लगती है तो भाई हम इसके लिए आपी जिमेदार है हम सारी स्टूडेंट को करते हैं आप जो भी कमेंट करें जो भी हैस्टेक चला है उसमें दो चीजों का ध्यान दे कहीं भी हिंसा को बढ़ावा देने वाला काम न करें और अभधर भासा का परियूब न करें क्योंकि अगर इस तरह का परियूब करेंगे तो फिर सरकार को एक बहाना मिलेगा आपकी इस अंदोलन को खुचलने का आप एकदम अहिंसक रूप से एकदम सब तरीके से अपना विरोध दिखाएंगे और हम उमीद करते हैं कि ये गांधी का देश है एक दिन हम जरूर जीतेंगे राप कितनी भी बड़ी क्यों न हो सुबह होने से नहीं रोक सकती है सफलता एक दिन में भले न मिले लेकिन एक दिन तो जरूर मिलेगी और ये विद्यार्थी अपना इतियास अपनी हाथों से लिखेंगे ये वादा है अगर विद्यार्थी एक साथ जूटे तो सरकार को जुकना ही पड़ेगा